हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NeevAcademy Official में। उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बेटर ढंग से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज एक जानकारी आप लोगों के बीच साझा करना है। पहला नंबर है कि ये जो है संभावित जो है सीटों की संख्या में कितनी परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, कितना बढ़ोतरी हुई हुई है, होने वाली होने की संभावना है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और सिलेबस जो है, एक अनुमानित सिलेबस क्या होने, मतलब सिलेबस तो एग्रीकल्चर है तो इसको पहले भी बताया गया है, लेकिन सिलेबस में एग्रीकल्चर में कौन-कौन से सब्जेक्ट जो है आपको ध्यान देना है, वैकेंसी कब तक आएगी, इसके बारे में ध्यान आप लोगों को बताएंगे। तो फ्रेंड्स, पहले तो सबसे पहले तो आप लोगों की जो है एग्रीकल्चर की क्लासें दी जा रही हैं नेब्रासुंडा की, उसको आप रिवीजन के तौर पे लीजिएगा। और पेट की क्लासें दी जा रही हैं, आप लोग दोनों क्लासें लीजिएगा, क्योंकि यही एकमात्र सलूशन है आपके जो आपके जो समस्याओं का समाधान का यही एकमात्र सलूशन है कि आप जो है फालतू चीज़ों में ना पढ़ के पढ़ते हुए आप अपने दिनचर्या में दोनों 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 जगह जो है AGTA की क्लास में टाइम दीजिए और पेट की क्लास में टाइम दीजिए। यही मात्र एक आपके समस्या का समाधान है। न्यूज़ की बात आती है, न्यूज़ चाहे एक दिन पहले देखो चाहे कल देखो, न्यूज़ देखने से आपके आपकी समस्या का समाधान नहीं होगा, ठीक है। या कोई न्यूज़ आज हम देख लिए तो न्यूज़ देखकर आपने क्या कर लिया, कुछ नहीं कर पाए ना। आपने कितना तैयार किया है, कितना पढ़ा है, ये मैटर करता है ना। जैसे कि किसी को किसी का बैकग्राउंड कोई मायने नहीं रखता है कि आपका बैकग्राउंड अच्छा है या बुरा है। जो मेहनत करेगा सिलेक्शन उसी का होगा। तो इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा। सिलेक्शन पाने के लिए सीटों में कितनी बढ़ोतरी कर दी जाए, जब आप पढ़ेंगे नहीं तो आपका सिलेक्शन कैसे हो पाएगा। सीटें चाहे जितनी बढ़ा दी जाए, आपका सिलेक्शन तभी होगा जब आप अच्छे तरीके से पढ़ाई करेंगे। क्योंकि भाई आप मान लीजिए चार कितनी सीटों की संख्या में कितनी बढ़ोतरी होने की संभावना है, तो लगभग चार हज़ार से पाँच हज़ार के बीच आने की संभावना है, ठीक है, चार हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में। लेकिन अभी मान के चलिए कि मान लीजिए कि उनतालीस हज़ार जो है, सॉरी उनतालीस हज़ार करें, तीन हज़ार नौ सौ छियालीस पोस्ट आने की संभावना है, ठीक है। अब इसमें तीन हज़ार नौ सौ छियालीस पोस्ट में आप आपका अपना स्थान बनाने के लिए आप इस बात को क्यों भूल जाते हैं कि इतनी पोस्टें हैं, क्या दस हज़ार बच्चे जो है एकदम अच्छे से तैयार नहीं किए होंगे? तो किए होंगे। तो आपको अब उस कैटेगरी में आने के लिए, इस उनतीस सौ छियालीस पोस्ट में आने के लिए, अरे उनतालीस सौ छियालीस पोस्ट में आने के लिए आपको मेहनत करना होगा।
ठीक है फ्रेंड, तो जो संभावित सीटों की संख्या है तीन हज़ार नौ सौ छियालीस होने की संभावना है। ठीक है, अब आप बात करते हैं सिलेबस का क्या होने, मैंने पहले भी बताया है एग्रीकल्चर पे आपको फोकस करना है। अब एग्रीकल्चर की बात करता है, एग्रीकल्चर पढ़ना है, एग्रीकल्चर में किन किन सब्जेक्ट को आपको ज़्यादा ध्यान देना है। जैसे कौन सा सब्जेक्ट, पहला एग्रोनॉमी है, एग्रोनॉमी है जिससे आपका दस से पंद्रह क्वेश्चन आने आएगा। ठीक है, लगभग जो है दस से पंद्रह क्वेश्चन आएगा। अब एग्रोनॉमी में क्या है, एक तो जनरल एग्रीकल्चर है, जैसे क्लास आपको नेमराज सुंडा की दी गई है तो आप रिवीजन के तौर पे लीजिए उसको। और एग्रोनॉमी है, एग्रोनॉमी में क्या क्या है आपका, क्रॉपें हैं। ठीक है, तो क्रॉप को अच्छे से कवर कर लीजिएगा। एग्रोनॉमी कंप्लीट हो गया, दस से पंद्रह क्वेश्चन आपका। इसके बाद हार्टिकल्चर बचता है, हार्टिकल्चर में भी आपको क्रॉपें हैं, हार्टिकल्चर क्रॉपें, एरोमेटिक क्रॉपें हैं, तो उन सब क्रॉपों को कवर कीजिए। इसके बाद सॉइल साइंस की बात आता है, सॉइल साइंस में अब देखिए जो क्रॉपें दोनों डिपेंड करती है, किस पे करती है, सॉइल पे डिपेंड करती है। वहाँ की फर्टिलिटी कितनी है, मृदा क्या क्या पीएच क्या है, और कौन सी सॉइल कहाँ पाई जाती है, कौन सी फसलें किस जो है किस में उगाई जाएंगी, तो सॉइल के टॉपिक से इसको कवर कर लीजिएगा। यानी कि आपका एग्रोनॉमी, हार्टिकल्चर, सॉइल साइंस, और आपको क्या पढ़ना है, ध्यान देना अभी एनिमल हस्बेंड्री। इतना चीज़ें आप लोग का ले जाएंगे तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सत्तर से साठ से सत्तर परसेंट जो है इन्हीं चारों सब्जेक्ट से आएगा। ठीक, तो इस तरीके से आप लोग इसको ध्यान देकर करिएगा। वैकेंसी की बात आता है, वैकेंसी सब कुछ ठीक रहा तो वैकेंसी अगले मंथ जो है देखने को आप लोगों को मिल जाएगी। तो अब इन सब चीज़ों को आप लोगों में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहिए। हमने कह, कई बार बताया है कि आप न्यूज, न्यूज अगर हो सके तो मत देखिएगा, क्योंकि न्यूज़ देखना, देखने से आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। आप अपने रूम में कितने अच्छे तरीके से चीज़ों को कवर कर रहे हैं, क्या चीज़ें जहां आपकी वीकनेस है उसको दूर कर रहे हैं, तो इससे आपका सिलेक्शन हो पाएगा। सीटें चाहे कम आए या ज़्यादा आए, ये मैटर नहीं करता है। मैटर आपका प्रिपरेशन करता है, आपने अपनी चीज़ों को कितना, कितने अच्छे से कवर किया है, कितने अच्छे चीज़ों से समझा है उसे, और उसे कितने अच्छे तरीके से तैयार किया है। ठीक है, तो पहले आपका कुछ भी बैकग्राउंड रहा हो, चाहे वीक रहा हो चाहे स्ट्रांग रहा हो, जो मेहनत करेगा इस टाइम उसी का सिलेक्शन होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोग जो है इन सब चीज़ों पे मत पढ़िएगा। आप न्यूज़ आज मिले या कल मिले, इन सब चीज़ों पे मत पढ़िएगा। आप लोग जो है जैसे एग्रोनॉमी की क्लासेस दी जा रही हैं, आप लोग एग्रोनॉमी को कवर कीजिए। इसके बाद सॉइल साइंस या हार्टिकल्चर पढ़ाएंगे, आप उस पर ध्यान दीजिएगा। पेट की क्लासें दी जा रही हैं, पेट को ध्यान दीजिएगा। दो दो घंटा अपना टाइम बांट करके दोनों चीज़ों पे आप लोग फोकस करिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही इतनी जानकारी थी आप लोगों के बीच साझा करना था। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।